अंचल संदेश, मैं हूं शिव कुमार चौधरी। आज हम दुबौलिया विकासखंड के अंतर्गत ग्राम पंचायत तिघरा में मौजूद हैं। यहां पर हमारे साथ हैं बबलू धारिया जी। इनका पुश्तैनी धंधा था दौरी मौनी को बनाना, इसी से इनकी जीविका चलती थी। लेकिन आधुनिक युग आने के चलते ये धंधे पूरी तरीके से बंद हो गए हैं और इन्होंने अपने घर में आय के स्रोत बढ़ाने के लिए अपना परिवर्तन कर लिए हैं। इन्होंने एक आटो लिया है और दो गौ पालन का कार्य कर रहे हैं और कुछ बकरी भी रखे हैं। तो आज हम जानने का प्रयास करेंगे कि, कि आखिर में क्यों परिवर्तन हुआ है और पुराने धंधे जो थे, इनके पुश्तैनी धंधे थे, उस पर असर क्या पड़ा कि इनको पुराने धंधे को बंद करके नए में आना पड़ा और इस कार्ड से ये जो है लगभग छः परिवार का भरण पोषण करते हैं। तो बबलू जी, आपका स्वागत है।
मैं यदुनाथ धारिया, तिघरा निवासी, दुबौलिया विकास खंड के रहने वाले हैं।
जी। जी। जी।
ये जो आप पूछ रहे हैं कि पुश्तैनी धंधा आप लोगों ने क्यों बंद कर दिया, तो इस चीज़ के लिए बांस सबसे अभाव क्या चीज़ हो गया है।
बांस नहीं मिल रहा है?
नहीं, जैसे बांस पहले लोगों के पास होता था तो बांस की बाग कटवा करके लोग ज़मीन पर अपना खेती करना शुरू कर दिए। हम लोग के लिए दिक्कत हो गया बांस मिलना। पहले बांस से हम लोग डाल, दौरी, बेना, दोगला, सैर यही सब बनाया जाता था। हमारे पुश्तैनी लोग बनाते थे, हम भी बनाते थे।
जी, तो कहने का मतलब ये है कि आपने इस धंधे को कब बंद कर दिया और मन में कब आया कि अब धंधा बंद करके नया कुछ करना चाहिए?
अब 2019 में हमने इस बांस का काम बंद किया।
हम्म। जी।
उसके बाद ये उन्नीस में हमने ऑटो लिया और धीरे धीरे ऑटो चलाते रहे।
हम्म।
फिर कोविड का कहर आ गया तो फिर गाड़ी का काम लो हो गया तो फिर हम गौ पालन शुरू कर दिए, बकरी।
जी। जी। तो कितने गौ पालन शुरू किए आप?
अब दो गाय हैं हमारे पास, पंद्रह सोलह लीटर दूध दोनों टाइम में हो जाता है।
कितना दूध देती हैं? तो और जो बकरी है?
बकरी दो चार हैं।
तो पत्नी को आपने स्वयं सहायता समूह से भी जोड़ा है, तो उससे भी कोई लाभ मिला?
जी हाँ, बहुत लाभ हुआ है।
अच्छा, तो आप अपने पुश्तैनी धंधे को कैसे बचाएंगे?
हम्म। अब जब हम लोग को ज़मीन की ज़रूरत पड़ेगी, अगर हम बांस का काम करना शुरू करें तो हमारे बिरादर को प्रथम वरीयता है कि उनको ज़मीन मुहैया कराई जाए।
जी। आपकी बिरादरी में ज़मीन नहीं होती थी?
हमारे बिरादर में बहुत कम लोगों के पास ज़मीन है, नहीं तो अपने रहने का वतन के लिए भी बहुत कमी लोगों के पास है जो अपनी पुश्तैनी ज़मीन पे रहते हों।
जी। जी। जी।
हाँ
तो आपकी बिरादरी तो इलाके में गिने चुने गांव में है।
हाँ, गिनी चुनी है तो वही हैं जिनके पास केवल घर है, खेती नाम का चीज़ नहीं है।
जी।
और मैं कहना चाहता हूँ, गवर्नमेंट में हमारे निर्मल जी प्रसाद भारत भारतीय बाबा साहब संविधान जो बनाए हैं, वो डॉक्टर अंबेडकर महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके हैं और भारतीय जनता पार्टी में आज पाँच साल से पदसीन हैं, वित्त विकास निगम के मंत्री भी हैं, राज राज्य मंत्री हैं।
हम्म। जी। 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 जी।
तो उन्होंने कहा था 2017 में कि अगर हमारी बिरादर हमारे भाजपा का साथ देंगे तो हम राज्यपाल से कह करके ज़मीन मुहैया कराएंगे।
हम्म। जी।
लेकिन बिरादर हमारा साथ दिया, उनका मंत्री बिरादर मंत्री जी का साथ दिया, दो दो इलेक्शन साथ दिया।
हम्म। जी। हम्म।
उसके बाद आज तकले उन्होंने बिरादरी के नाम पर चुप्पी साध लिया कि हर ग्राम सभा में एक एकड़ दो एकड़ ज़मीन बंजर पड़ी है, लेकिन कहीं भी उन्होंने नाम फिर दोबारा नहीं लिया।
हम्म। जी।
रैली करवाए, रैली में लोगों लाखों लोग गए, पूरे उत्तर प्रदेश की बिरादर गए, चाहे वो बंसफोर लिखते हों या धरिकार लिखते हों, कारुस लिखते हों या बेनबंसी लिखते हों, हर बिरादर मिर्जापुर से लेकर के और गोरखपुर तक के लोग और उधर गाजियाबाद से लेकर के इधर बलिया तक के लोग गए, लखनऊ मीटिंग में गए, उनके रैली में गए, उनका जनसभा में सुने ये बात, लेकिन आज तक ले ये धन ये चीज़ मुहैया नहीं करा पाए।
हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। माने आपको इसका लाभ नहीं मिल पाया है, आप जैसे अधिकारों को इसका लाभ नहीं मिल पाया है।
नहीं। अब देख लीजिए, यही बांस है हमारे यहाँ, यादव जी का बांस है।
जी। जी।
अब ये बांस हमारे काम का नहीं है, क्योंकि इसकी जो लेंथ है ऊपर वाला जब खराब हो जाता है तो उससे हमारा वो काम साफ नहीं उतरता है।
लेंथ है। जी। तो आप इस धंधे से कितने परिवार का भरण पोषण कर रहे हैं?
छह परिवार का।
कि बच्चे पढ़ लिख रहे हैं?
बच्चे पढ़ रहे हैं।
बच्चे पढ़ रहे हैं।
जी।
तो आपने मकान भी बनवाया है और अच्छी खासी ये है, तो कितना मेहनत आपने करते हैं?
जी। हम रात को भी अगर बुकिंग आ जाता जाते हैं, दिन को आ जाता चलते हैं, रोड पे भी चलते हैं, मेहनत हम दिन रात करते हैं।
जी। मेहनत दिन रात करते तो जी।
हाँ, गाड़ी भी लोन पे लिए थे, समूह चला ये ग्रामीण क्षेत्र प्राइवेट समूह से हमने पैसा लेकर के गाड़ी का लोन कराए और गाड़ी चलाए, लोन भी दे चुके हैं, बच्चों का पालन पोषण भी हो रहा है।
जी। हम्म। हम्म। तो तमाम ऐसे बिरादरी के लोग होंगे जो कार्य नहीं कर पाते हैं, उनके लिए क्या संदेश देंगे आप?
और उनके लिए यही है कि अगर वो काम करना चाहते हैं तो राज्यपाल जी से और अपने वित्त विकास मंत्री डॉक्टर लालजी निर्मल जी से जो वादा किए हैं वो हमारे बिरादरियों पर ध्यान दें।
जी। हम्म। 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 ध्यान दें, आपकी मांग यही है।
हाँ जी।
तो देखिए, हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद थे बबलू धारिया जी के नाम से प्रसिद्ध हैं और इन्होंने अपने बदौलत जब इनका पुश्तैनी धंधा था धरिकार का, इसमें मौनी डलिया ये सब बनाने का कार्य होता था, लेकिन वो जब जब धंधा बंद होने लगा, इनके परिवार पर आर्थिक संकट आने लगा, तो इन्होंने एक आटो लिया और आटो से अपना कार्य करने लगे। जब कोविड का दौर आया, आटो बंद हो गया, तो इन्होंने गौपालन का कार्य शुरू किया है। उससे जो दूध निकल रहा है उसके खर्चे से इनका भरण पोषण चल रहा है। फिलहाल इन्होंने बकरी का भी पालन किए हैं, मुर्गी का भी पालन किए हैं। तो ये गांव है, गांव में तमाम चीज़ें ऐसी होती है जिसका पालन कर करके लोग अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर सकते हैं। तो बबलू जी और कुछ कहना चाहेंगे?
हाँ जी, हमारी बिरादर ऐसी बिरादर है, धरिकार बिरादर, जो वैज्ञानिक धुन से जुड़ता है।
जी। जी।
जब हमारे देश में बांस बोरिंग जो नीचे से पाइप लगती है, बोरिंग, बड़ी बोरिंग होती थी इंजन के लिए, पानी उठाने के लिए, तब प्लास्टिक की पाइप नहीं आती थी, ना लोहे की।
हाँ बोलिए। हम्म। जी। जी। हम्म।
तो हमारी बिरादर बांस की जाली बना करके और ज़मीन में बोरिंग कराने वालों को डालते थे, तब पानी उठा करके जब सैर दोगला बंद हुआ और आधुनिक युग में इंजन वगैरह आ गए तो बांस की बोरिंग हुआ करती थी, वो हमारी बिरादर ने किया।
जी। जी।
बिजली नहीं आता था गांव में, पहले बिजली नहीं था, मिट्टी के तेल से लोग दीपक जलाते थे, तो गर्मियों में पंखा, तब आज तो एसी कूलर सब कुछ हो गया, तो उसे बांस का बेना बोला जाता था।
जी। जी। हम्म।
वो बेना हमारे परिवार के लोग करते थे।
हम्म।
जब पानी नाला से उठाते थे लोग तो दौरा और सैर, ये चीज़ हमारे परिवार वैज्ञानिक धुन से, ये धरिकार बिरादर एक वैज्ञानिक के तौर पे थे, जो डल डल्लब लढ़िया बैल लेके कांटा पर या मिल पे गन्ना बेचने जाते थे तो मिट्टी का बर्तन नहीं चलता था, तो उस दौरे में उनको खिलाया जाता था।
जी। हम्म। जी। जी। हाँ, खिलाया जाता है, खिलाया जाता था। जी जी जी।
ये सब वैज्ञानिक धुन से हमारी बिरादर जुड़ी थी, लेकिन इस पर न सर, संख्या कम होने के कारण सरकार भी हमारे बिरादर को ध्यान नहीं दिया कि एक पुश्तैनी वैज्ञानिक हैं ये लोग।
हम्म। जी जी जी।
हम लोग वैज्ञानिक धुन से जुड़े हुए बिरादरी थे। क्योंकि जब आधुनिक युग आया, अब बिजली आ गया तो हर घर एसी हो गया, पंखा हो गया, नहीं तो हाथ के पंखे से लोग काम, अभी जो साठ साल के इधर के लोग हैं उनको मालूम है कि धरिकार बिरादर से ही पंखा से गर्मी हटाई जाती थी।
बबलू जी, हम जानना चाहेंगे आपसे कि अभी भी शादी विवाह में जो डलवा का दौर है वो आपसे लिया जाता है कि नहीं?
हाँ जी, जो शादी विवाह में डाल मोर का काम होता है वो हम लोग से लिया जाता है और बना के देते भी हैं।
हम्म। जी। अच्छा। बना के देते हैं।
वही वही लायक आज का बांस है, दौरी लायक और दौरा लायक और चीज़ बनाने लायक बांस है ही नहीं।
तो क्या अपने पुश्तैनी धंधे में बच्चों को या पत्नी या किसी को निकाल रहे हैं नहीं?
तो बच्चे तो अभी पढ़ रहे हैं, अभी तो दस साल ग्यारह साल के हैं, लेकिन जब हम काम करने बैठते हैं तो बच्चे कुछ हाथ बटाते हैं, फूल वगैरह कागज़ का काट के डाल पे लगाते हैं।
जी जी। जी। अच्छा। तो क्या आप बढ़ाएंगे कि बंद कर देंगे धंधा को?
नहीं, वो तो चलता रहेगा, लगन में चलता रहे। वो लगन जब आ जाता है तो डाल के लिए लोग आते हैं, और तो दौरी औरी अब कम हो गया है, लोग लेना भी बंद कर दिए।
जी। जी। जी।
जब बनेगा नहीं तो लोग लेंगे क्या। अभी बनाया जाए तो अच्छी बिक्री होती है, लेकिन हम लोग के पास ज़मीनें नहीं है।
जी।
अब जिसके पास ज़मीन था वो जंगल कटवा करके उसमें खेती कर रहे हैं।
जी।
बांस के लिए ज़मीन होनी ज़रूरी है।
जी।
अब आप देख लेंगे इस एरिया में बहुत बांस की कोठ होती थी, लेकिन किसी के पास रह नहीं गया है।
जी।
हाँ,
तो देखिए, ये बबलू जी थे, इन्होंने अपनी पीड़ा को बताई है, बताया है और इनका जो पुश्तैनी धंधा था ये अपने पुश्तैनी धंधा को जारी रखेंगे। फिलहाल जब तक लोग खरीदने वाले होंगे, जब तक इसकी बिक्री होगी, तब तक यह काम चलता रहेगा। वास्तव में ये धारिया जात में एक क्या कहा जाए, इसको कला देखने को मिलता था। इनके बनाए हुए तमाम प्रकार के बेने पंखे होते थे, तमाम प्रकार की दौरिया होती थी। तो आज ये फिलहाल कागज़ में बन के रह गई हैं। अब इसका दौर काफ़ी कम हो चुका है बांस के कारण, इसलिए इन लोग अपने धंधे को बदलने में जुटे हुए हैं।
बांस के कारण।
और हम क्षेत्र के जनताओं से अपील करना चाहेंगे कि जो भी इस धंधे को बढ़ाना चाहते हैं, वो जो पुरानी परंपरा के थे, दौरी थे, बेने थे, इस सब का उपयोग करें, जिससे इन धारिया जात के जो धंधे हैं ये आगे बढ़ाया जा सके। नमस्कार, धन्यवाद।